आज हम लर्निंग के बारे में सीखेंगे। लर्निंग यानी अधिगम। हम जानते हैं कि जंतुओं में दो प्रमुख प्रकार के व्यवहार उपस्थित होते हैं। कुछ व्यवहार जो होते हैं, जो जिनको हम इन्नेट बिहेवियर कहते हैं, जो इनबॉर्न होते हैं, जन्मजात होते हैं, वह बिना किसी पूर्व अनुभव के ही प्रदर्शित होते हैं और उन्हीं को ही हम फिक्स्ड एक्शन पैटर्न कहते हैं। दूसरा व्यवहार होता है जो लर्नेड बिहेवियर कहलाता है, यानी कि जो हम दूसरे सदस्यों को देखकर सीखते हैं, जिसको हम अधिगम कहते हैं। तो इसकी जो परिभाषा हो जाएगी अधिगम की या लर्निंग की, कि ये एक तरह से अनुकूलित परिवर्तन है जो पूर्व अनुभव का परिणाम है। नई उपार्जित जो सीखने की प्रक्रिया है वो याददाश्त पर निर्भर करती है और जो लर्निंग है वो इतिहास व पर्यावरण पर भी निर्भर करता है। तो इस प्रकार से जो अधिगम है वो हमें आसपास के वातावरण से सीखने के लिए प्रेरित करता है और यह सीखने की प्रक्रिया भोजन और पानी पर भी डिपेंड करती है। तो इसको सबसे पहले निको टिनबर्गन ने अपने जो एक्सपेरिमेंट है डिगर वास्प, उसके द्वारा प्रदर्शित किया था कि वो जो अपना घोंसला बनाती है ज़मीन के अंदर, तो वहाँ पर एक निश्चित सा लैंडमार्क करती है, एक छोटा सा एक निशान होता है और वो निश्चित समय पर वहाँ आती है और अपने जो बच्चे हैं उनके लिए भोजन लाती है। लेकिन अगर उस जो निशान को हटा दिया जाए तो वो वहाँ पर वो कंफ्यूज हो जाएगी और वो अपना समय जो है उस उस जगह को ढूँढने में लगाएगी। तो जो सीखने की प्रक्रिया है उसको अलग-अलग तरीके से प्रयोगों द्वारा समझाया गया है कि किस तरह से जो हम उदाहरण देखते हैं कि जो शेरों के बच्चे होते हैं वो प्रारंभ में अपने माँ पर ही डिपेंड रहते हैं और धीरे-धीरे वो शिकार करना सीखते हैं। ऐसे कई उदाहरण हम देखेंगे जिनके द्वारा हम देखते हैं कि जो निश्चित प्रक्रिया होती है सीखने की, हर एक मनुष्य में या जानवर में वो अलग-अलग प्रकार से होती है। जैसे कि अगर हम छोटे मेढक देखेंगे, उनमें तुरंत भोजन को लेने की प्रक्रिया उन, उनको सिखाया नहीं जाता, लेकिन वो भोजन को लेना वो सीख लेते हैं। तो ये एक तरह से अधिगम व्यवहार का एक विशिष्ट परिवर्तन होता है जो किसी बाह्य घटना अथवा किसी जंतु के जीवन काल में घटित प्रक्रमों के फलस्वरूप विकसित होता है और ये तंत्रिका तंत्र की इसमें भूमिका होती है। तो जब हम अधिगम की बात करते हैं तो वो अलग-अलग प्रकार से आ, हम इसको क्लासीफाई करेंगे। तो इसको पांच अलग-अलग भागों में बांटा गया है। पहला है नॉन एसोसिएटिव लर्निंग, जिसमें हैबिचुएशन व सेंसिटाइजेशन आता है। दूसरा है एसोसिएटिव लर्निंग, जिसमें पावलोव की थ्योरी आती है, जिसको हम क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी कहते हैं। दूसरा ऑपरेंट कंडीशनिंग, जो ट्रायल और एरर बेस पर आधारित है। तीसरा लर्निंग है लेटेंट लर्निंग। चौथा है इनसाइट लर्निंग, जिसमें हम रीजनिंग, इंटेलिजेंस और कॉग्निटिव थिंकिंग के बारे में बात करेंगे। पांचवा है फेज स्पेसिफिक लर्निंग, जिसमें हम imprinting, एवियन सॉन्ग लर्निंग और लैंग्वेज लर्निंग के बारे में बात करेंगे। तो ये जो अधिगम की क्षमता होती है वो सभी में होती है, यानी कि एक, एक कोशिका प्रोटोजोआ से लेके जो डेवलप मनुष्य है वहाँ तक ये व्यवहार की प्रतिक्रिया जो रहता है। सबसे पहले बात करेंगे हैबिचुएशन। हैबिचुएशन का मतलब कि कोई एनिमल या ह्यूमन जो हैबिटेट हो जाता है, यानी कि किसी stimulus का हैबिटेट हो जाता है, तो वो अपनी जो प्रतिक्रिया है वो तुरंत नहीं देगा। अगर आ, आ, ये प्रतिक्रिया बार बार होगी तो वो रिस्पॉन्स की प्रक्रिया जो होगी वो बंद हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे उदाहरण दे रखा है कि जो अर्बन एरियाज़ में जो एनिमल्स हैं वह अलार्म नहीं देंगे, क्योंकि वो हमेशा ट्रैफिक के आवाज़ों को सुनते रहते हैं। तो जो इसी तरह से अगर हम जंगल में रहने वाले जानवर हैं तो वो उस अलार्म देने में अलग प्रक्रिया अपनाते हैं। तो हैबिचुएशन जो है वो एक तरह से अपने व्यवहार को उस वातावरण में शामिल करने की प्रक्रिया है। इसमें लगातार उद्दीपन दिया जाता है, इसमें प्राणी को फ़ायदा या नुकसान नहीं होता है और इस अभ्यास के कारण प्राणी हवा के कारण गतियाँ, बादलों की छाया, तरंग क्रिया आदि सीखता है और ये तंत्रिका तंत्र पर आधारित होती है, लेकिन सेंसरी एडेप्टेशन इसमें नहीं होता है। इसका उदाहरण इसमें दे रखा है कि एक टर्टल जो है वो अपना सर खोल के बाहर निकालता है, जैसे ही कोई stimulus होता है वो अपना सिर वापस खोल के अंदर ले जाता है। थोड़ी देर बाद वो वापस निकालेगा, अगर उसको वापस कोई उद्दीपन देंगे वो अपनी सिर वापस खोल में ले जाएगा। यह प्रक्रिया बार बार होने से वह टर्टल को रियलाइज़ हो जाएगा कि एक एक तरह से खतरा नहीं है और वह अपना सिर फिर छुपाने की प्रक्रिया नहीं करेगा। इसी तरह से हम देखते हैं हैबिचुएशन का उदाहरण, जैसे स्केयर क्राउस लगे रहते हैं खेतों में, जिसमें चिड़िया प्रारंभ में तो डरती है, लेकिन जब वो इसकी आदी हो जाएगी तो वो वह रिस्पॉन्स नहीं देंगी। दूसरा है सेंसिटाइजेशन, यानी कि जो एक प्रकार का ये जो हैबिचुएशन है वो वो अपोजिट है उसकी, जो हमने पहले हैबिचुएशन देखा था उसके अपोजिट है कि stimulus इरिटेट्स और एनोइज अगर किसी एनिमल्स को कर रहा है तो एनिमल जो है वो वो अपने जो रिस्पॉन्सिवनेस है वो बढ़ा देगा। जैसे कि एक फ्रॉग है, अगर उस स्किन को निडल से टच कराते हैं तो वो हमेशा अपने पैरों को पीछे करेगा, लेकिन अगर ये प्रक्रिया बढ़ाते हैं तो वह जो उसकी प्रक्रिया देने की प्रतिक्रिया देने की प्रक्रिया है वह बदल जाएगी। तो इस तरह से सेंसिटाइजेशन जो है वह किसी भी एनिमल को रिपीटेड stimulus के प्रति रिस्पॉन्सिवनेस करती है। फिर है क्लासिकल कंडीशनिंग, यानी कि यह एक शर्त के अनुसार व्यवहार प्रदर्शित करने की प्रक्रिया, और इसको सर्वप्रथम आईपी पावलोव ने 1941 में कुत्तों पर शोध किया था इस पर, और उसमें लार संस्थापित अनुक्रिया होती है और यह प्राकृतिक असंस्थापित उद्दीपन व नया अर्जित संस्थापित उद्दीपन के कारण भी होता है। इसमें प्राणी संस्थापित उद्दीपन व संस्थापित उद्दीपन के सह संबंध को पहचानने लगता है व अनुक्रिया प्रदर्शित करता है। जैसे कि उदाहरण के तौर पे जो पक्षी मौत को खाते हैं, लेकिन मौत भी मिमिक्री के द्वारा अपना कलर जो अर्ध स्वादिष्ट होते हैं उनके जैसा कर लेते हैं, तो वो मौत को, उस मौत को नहीं खाते, यानी काले नारंगी मौत लार्वा को नहीं खाते क्योंकि उसका स्वाद खराब होता है। और तो ये एक प्रकार से सीखने की प्रक्रिया होती है। इसी तरह से जो यहाँ चित्र में दिखाया गया है कि जो पावलोव ने जो प्रयोग किया था वह आ, घंटी के द्वारा फ़ूड देने की प्रक्रिया अपनाई गई। तो जब भी घंटी बजती, अगर फूड नहीं होगा तो भी डॉग से सलाइवा जो है वो रिलीज़ होने लग जाएगा। तो ये क्लासिकल कंडीशनिंग इस प्रयोग को कहा गया और जो ये काफ़ी प्रसिद्ध भी हुआ। इसमें चित्र में दिखाया गया, लेबोरेटरी में ये प्रयोग किया गया था और सारे stimulus को देखा गया था किस तरह से डॉग के ऊपर ये आ, सारा प्रयोग किया गया था। घंटी बजती है और उसके जो stimulus होते हैं उनको देखा गया था और इसमें उसके बिहेवियर को दर्शाया गया था। इस क्लासिकल कंडीशन प्रयोग में यह देखा गया कि बिफोर कंडीशन क्या होता है, यानी कि जब हम फूड देते हैं बिना कंडीशन के और सलाइवेशन होता है, लेकिन जब कंडीशन लागू करते हैं और तब फूड देते हैं तब भी सलाइवा इंक्रीज होता है, लेकिन जब बेल बजती तब भी डॉग को लगता है फूड मिल रहा है, सलाइवेशन होता है। लेकिन जब हम कंडीशन के बाद देखते हैं तो जब भी बेल बजेगी उसके सलाइवेशन की प्रक्रिया होती रहेगी। तो इस तरह से क्लासिकल कंडीशन जो प्रयोग था वो न्यू कनेक्शंस की इंफॉर्मेशन को बताता है और stimulus को आ, किस तरह से हम इसको दिखा सकते हैं, ये दिखाया गया सलाइवेशन के द्वारा। अगला है ऑपरेंट कंडीशन। ऑपरेंट कंडीशन जो एक तरह से प्लेटफॉर्म है बिहेवियर को दर्शाने का, जिसमें कि रिवार्ड किया जाता है या जिससे कि वो जो परफॉर्मेंस है वो करेगा या फिर पनिश्ड किया जाता है अगर, तो इस प्रक्रिया के द्वारा इस प्रयोग को दिखाया गया था। अगर हम ऑपरेंट कंडीशन की बात करें तो ऑपरेंट कंडीशन में थॉर्नडाइक ने सबसे पहले एक पजल बॉक्स का प्रयोग किया गया था और उस पजल बॉक्स की मदद से उसमें जो कैट थी वो अपना भोजन पाने के लिए उस बॉक्स को खोल के अपना भोजन लेती है। तो ये पजल बॉक्स जो था जिसमें ट्रायल और एरर का प्रयोग किया गया था और जिससे कि वो अपना पिंजरे से छूटती है और भोजन लेती है। तो थॉर्नडाइक ने प्रयास और त्रुटि विधि द्वारा ज्ञान अर्जित करने से संबंधित जानकारी प्राप्त करने हेतु जो कक्ष निर्माण किया था उसमें डोरी खींचने से गेट खोला जा सकता था, जिसको बिल्ली देखती है और फिर वह डोरी जब खींचा जाती है तब उसको मछलियाँ प्राप्त होती है। तो ये प्रक्रिया उसमें देखी गई। इसी तरह से थॉर्नडाइक पजल बॉक्स हमने देखा, देख रहे हैं। ये थॉर्नडाइक पजल बॉक्स है। इसी, ये जो हमने अभी इसके बारे में बात की थी। इसके अलावा स्किनर बॉक्स भी है जिसमें कबूतर है, जो जैसे ही इस जगह पे चोंच मारेगा उसको यहाँ पे भोजन मिलेगा। तो बार बार प्रयासों से वह इसमें परफेक्ट हो जाएगा और जब भी उसको भोजन प्राप्त करना होगा वो इस पर चोंच मारेगा और भोजन को लेगा। तो ये दोनों जो प्रयोग हैं वह हमको ऑपरेंट कंडीशन के बारे में आ, सिखाते हैं कि किस तरह से जो व्यवहार है आ, किसी भी प्रक्रिया को ट्रायल और एरर के द्वारा हम सीख सकते हैं। अगला है लेटेंट लर्निंग। लेटेंट लर्निंग यानी गुप्त अधिगम। प्राणी नए आवासों को ढूंढता है, सूचनाओं को सीखता है जो उसके भविष्य में काम आती है। उदाहरण, चूहों में उनके आवास के पास की जानकारी उन्हें शत्रु से दूर भगाने में काम आती है। जैसे बहुत सारे उनके छिद्र होते हैं तो जब भी कोई उनको शिकार के लिए ढूंढेगा तो वो अलग-अलग छिद्रों में घुस जाएंगे। तो लेटेंट लर्निंग जो है वह नई सूचनाओं को सीखने के लिए प्रेरित करती है और यह सीखने की प्रक्रिया किसी जानवर की फिटनेस और सर्वाइवल पर की वैल्यू बढ़ाती है और ये इन्वायरमेंटल चेंजेस से अलग-अलग बदलती रहती है। यहाँ पे उदाहरण दिया है कि एक जो रैट है जिसको भूखा रखा गया है वो मेज़ में उसको दस दिन रखा गया और, और उसने दस दिनों में बहुत सारी चीज़ें सीखी, लेकिन इलेवन डे वो तब तक उसको वह उसको भूखा रखा गया, लेकिन उसने कई प्रयासों से एक जगह खोज निकाली जिसमें वह भोजन को प्राप्त कर सकता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एक मेज़ में वो अलग-अलग प्रयासों के द्वारा लास्ट में वह भोजन को ढूंढ लेता है और उसको पता चल जाता है कि इस रास्ते से भोजन मिल जाएगा। तो ये सीखने की प्रक्रियाएँ गुप्त अधिगम यानी कि लगातार नए तरीकों को सीखना जिससे कि वह भोजन को प्राप्त कर सके और इन्वायरमेंट में रह सके। अगला है इनसाइट लर्निंग यानी कि अंतर्दृष्टि अधिगम। यह सबसे उच्च कोटि का अधिगम है। यह पूर्व में सीखी गई गतिविधियों पर आधारित है। यह प्रयास व सीखने का परिणाम नहीं है, इसका संबंध आनुवंशिकी से है और यह परिस्थितिजन्य अधिगम है। यह अनुक्रिया को बढ़ाता है, यानी कि जिसमें एक जो वैज्ञानिक है कोहलर, उसने उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया चिंपांजी पर और उन्होंने जो बनाना है वह सीलिंग फैन पर टांग दिए। तो जो चिंपांजी थे वो उनको जब बनाना लेना था तो बॉक्सेस के ऊपर बॉक्सेस रख के उस बनाना को प्राप्त किया। तो ये एक उदाहरण है इनसाइट लर्निंग का। इसी तरह से हम देखते हैं जब चिंपांजीज को टर्माइट्स खानी होती हैं तो वह टूल्स इस्तेमाल करने के लिए एक ट्विग को लेता है और वह टर्माइट्स के जो छेद होते हैं उसके अंदर वो डालता है और उससे स्टिक से टर्माइट्स चिपक के आती है और चिंपांजी उनको भोजन के रूप में प्राप्त करता है। तो ये एक तरह से लेटेंट लर्निंग, इनसाइट लर्निंग है जो हमको आ, सिखाती है कि किस तरह से प्रॉब्लम्स को सॉल्व बिल्कुल आसान और जल्दी किया जाए और यह ह्यूमंस, प्राइमेट्स और मैमल्स में बहुत ज़्यादा मिलती है। अगला है imprinting. imprinting यानी अंकन। यह कॉनराड लॉरेंज जो 1941 में शोध किया था उसका परिणाम है और ये प्राणी के ग्राही समय यानी कि रिसेप्टिव पीरियड में सबसे ज़्यादा होता है। जैसे कि हमने पहले ही बात की थी, नवजात प्राणी अन्य प्राणियों माता पिता को वो आवाज़ को पहचानने लगता है। लॉरेंज ने जब नवजात पक्षी शिशुओं को जनकों से अलग कर दिया तो वह स्वयं लॉरेंज के पीछे पीछे जाने लगे। प्रवासी सालमन भी यही अधिगम दर्शाते हैं। तो imprinting छोटे यंग चिक्स और बच्चों में दिखाई देती है और ये एक्टिविटी जैसे सिंगिंग, नेस्ट बिल्डिंग, ये सारी प्रक्रियाएँ imprinting के द्वारा होंगी कि घोंसला बनाना बर्ड्स नहीं सीखती, जैसे कि कोयल है, बर्ड्स हैं जो सिंगिंग करती हैं वो अपने मदर से, पेरेंट्स से नहीं सीखते। तो imprinting तीन प्रकार से, फाइलियल imprinting, दूसरा सेक्सुअल imprinting, तीसरा सोशल imprinting. पहला फाइलियल imprinting में जो यंग वंस होते हैं वो अपने पेरेंट्स के साथ अर्ली स्टेज में एक्टिव हो जाते हैं। जैसे कि चीता, लेपर्ड, टाइगर, जो अगर वो नहीं सीखेंगे तो वो भूखे मर जाएँगे। दूसरा है सेक्सुअल imprinting, यह एडल्ट स्टेज में होता है, जो अपोजिट सेक्स के प्रति इसमें कोर्टशिप बिहेवियर दर्शाना होता है, सिंगिंग की प्रक्रिया होती है, फीदर डिस्प्ले जैसे पिकॉक करता है, डांसिंग की प्रक्रिया होती है। तो सारे बर्ड्स में ये प्रक्रिया ज़्यादातर पाई जाती है, कोर्टशिप बिहेवियर होता है, अलग अलग फीदर्स दर्शाते हैं, डांस दर्शाते हैं। तो इनके द्वारा ये imprinting जो होती है वह किया जाता है। तीसरा सोशल imprinting, यह थोड़े समय के लिए होता है, लेकिन लाइफ एक लाइफ में एक समय में होता है और इसका प्रभाव लंबे समय तक रहता है और इसके द्वारा वह एडल्ट बिहेवियर को सीखता है। तो इस तरह से imprinting में हमने देखा कि किस तरह से लॉरेंज ने इसको व्यक्त किया था। तो इस तरह से हमने लर्निंग के जो सारे कॉन्सेप्ट देखे, जिसमें हमने पावलोव का जो प्रयोग था वो देखा और थॉर्नडाइक, स्किनर बॉक्स, चिंपांजी जैसे कोहलर का जो एक्सपेरिमेंट था। तो इन आ, सीखने की जो प्रक्रिया है उनके द्वारा हम आ, कई चीज़ों को समझा सकते हैं। जैसे रीजनिंग है, रीजनिंग तर्क शक्ति को बताता है और ये तर्क शक्ति मनुष्य में और कपियों में ज़्यादा होती है, जिसमें आ, हम कह सकते हैं कि मनुष्य अलग-अलग व्यवहार प्रदर्शित करता है। इसी तरह से जो अधिगम है वह हम कई उदाहरणों से प्रदर्शित कर सकते हैं।